हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-08 का यूनिट थर्ड पढ़ने जा रहे हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे कि इस पर्टिकुलर यूनिट के अंदर में टोटल कितने लेसन्स हैं और इन लेसन के बेसिस पे क्या टॉपिक्स बन सकते हैं, उन टॉपिक के बेसिस पे किस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं और उन क्वेश्चंस का पैटर्न क्या हो सकता है आपके एग्जाम में पूछे जाने का। ये एक शॉर्ट वीडियो है और इस वीडियो का बेनिफिट ये होने वाला है कि आप रफली स्टडी कर पाओगे कि क्या क्या हमें एक टॉपिक में पढ़ना है, सिलेक्टिव स्टडी कर पाओगे क्योंकि टाइम कम है, आपका छः सात दिसंबर से एग्जाम है और उतने कम टाइम पीरियड में ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाली है ये वीडियोस। चलिए स्टार्ट करते हैं अपना आज का यूनिट, यूनिट थर्ड, जिसके अंदर में हम बात करेंगे पर्यावरण तथा कृषि समाज। देखो, इससे पहले हमने बात कर लिया कि किस तरह से मानव का प्रकृति के साथ संबंध है, ठीक है, और स्टार्टिंग में समाज किस प्रकार का था, इसके बारे में हमने डिस्कस कर लिया। अब हम बात करते हैं पर्यावरण के बारे में और कृषि समाज के बारे में। देखो, कृषि समाज एक इंपॉर्टेंट समाज है, किस तरह से उसका उद्गम हुआ, पर्यावरण का उसने किस प्रकार से उपयोग किया, उसके बारे में इस वाले टॉपिक के अंदर में डिस्कस करेंगे और इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है। पहला जो चैप्टर आता है हमारा चैप्टर नंबर सेवन, जिसके अंदर में हम बात करते हैं कृषि के उद्गम के बारे में, किस तरह से कृषि का विकास हुआ, किस तरह से कृषि आया, इसके बारे में हम यहाँ पे बात करते हैं। देखो, सबसे पहला टॉपिक ही हमारा क्वेश्चन चैप्टर के नाम पर बन जाता है, कृषि के विकास, कृषि के उद्गम के बारे में, कृषि के विस्तार के बारे में। तो आपका ये वाला जो टॉपिक है बहुत इंपॉर्टेंट है, अक्सर एग्जाम में देखा जाता है, पूछा जाता है। और आपका मैंने एक वीडियो करवा रखा है लास्ट फाइव ईयर के क्वेश्चन पेपर की, अगर आप उस वीडियो को देखते हो तो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा, बहुत सारी चीज़ें आपको सीखने के लिए मिलेंगी उस वीडियो से, आप ईजिली आप नाइन्टी परसेंट सिलेबस अपना कवर कर पाओगे। तो उस वीडियो के अंदर में कई बार ये वाला जो क्वेश्चन है कृषि के विकास का, कृषि के उद्गम का, कई बार रिपीट हुआ है पाँच साल के अंदर में, तो वहां पे भी आप उसको देख सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे हम बात करते हैं पहला क्वेश्चन क्या बनता है, तो यहाँ पे क्वेश्चन बनता है कृषि के विस्तार का, कि कृषि का किस तरह से विस्तार हुआ, कृषि का किस प्रकार से उद्गम हुआ, उसको लेकर ही यहाँ पे क्वेश्चन बन जाता है। तो आप इस वाले क्वेश्चन को जरूर पढ़िएगा। इसमें नॉर्मली हम दिखाते कैसे हैं कि देखो, स्टार्टिंग में मानव किस प्रकार का था, मानव पहले शिकार करता था, धीरे धीरे संग्रहण करने लगा, शिकार संग्रहण की ओर बढ़ा, फिर पशुपालन बढ़ा, फिर पशुपालन से खाना बदोश की जिंदगी व्यतीत करने लगा, एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करने लगा, फिर धीरे धीरे क्या करने लगा, वो एक जगह स्थिर होकर कृषि की ओर बढ़ा। तो कृषि क्या अचानक से होने लगा? नहीं, कृषि के लिए धीरे धीरे उनको अलग अलग फसलें उगाई गई, किस हिसाब से क्या जलवायु थी, किस तरह से परिवर्तन हुआ जलवायु के अंदर में, कौन सी फसलें किस जगह उगाई जा सकती हैं, किस चीज़ पे क्या निर्भरता है, तो उन सभी को देखते हुए कृषि का उद्गम हुआ। तो कृषि का उद्गम किस तरह से हुआ, किस तरह से विस्तार हुआ, उसके बारे में आप यहाँ पे बताओगे। साथ साथ में यहाँ पे दूसरा जो क्वेश्चन बन के आता है और वो भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ पे यहाँ पे क्वेश्चन बनता है कि भारत के अंदर में कृषि का विस्तार किस प्रकार से हुआ, प्रमाण क्या है, भारत के अंदर में कृषि को लेकर क्या प्रमाण मिलते हैं कि किस तरह से भारत के अंदर में कृषि होता था। तो नॉर्मली अगर भारत की बात करो तो यहाँ पे आप बताओगे किसके बारे में, सिंधु घाटी के बारे में, कि सिंधु घाटी के अंदर में कृषि होता था, ठीक है। तो कई सारे यहाँ पे ना जो इतिहासकार हैं जो या विचारक हैं वो इसके अंदर में मतभेद है कि सिंधु घाटी के अंदर में कृषि होता था, क्योंकि आज के संदर्भ में अगर सिंधु घाटी को देखें तो वो उतनी ज़्यादा उपजाऊ नहीं है, ठीक है, वो रेतीली ज़मीन देखने के लिए मिलती है जहाँ पर उपजाऊ मतलब कृषि करना संभव नहीं था। पर वहीं पर कई सारे जो इतिहासकार हैं वो ये मानते हैं कि सिंधु घाटी के किनारे में बसा था, ये पूरी सभ्यता, जिसके कारण से यहाँ की जो मिट्टी थी वो बहुत ज़्यादा उपजाऊ थी और इसके कारण से यहाँ पे कई तरह की फसलें उगाई जाती होंगी, ठीक है। तो इस तरह से आप सिंधु घाटी के बारे में बता सकते हो। और भारत के जो मैदानी इलाके हैं जहाँ पे गंगा जमुना दोआब का जो क्षेत्र है वहाँ पे भी कृषि के बहुत सारे प्रमाण मिलते हैं, क्योंकि कई सारी वहाँ पे संस्कृतियाँ विकसित हुई, ठीक है। तो उनके बेसिस पे क्या भारत के अंदर में कृषि का जो स्ट्रक्चर रहा है, किस तरह के प्रमाण मिलते हैं, वो आपको यहाँ पे डिफाइन करना पड़ेगा, ठीक है। ये वाला टॉपिक भी बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। तो इस चैप्टर के अंदर में दो ही टॉपिक बनते हैं। पहला टॉपिक यही कि कृषि का उद्गम विकास किस प्रकार से हुआ, दूसरा टॉपिक ये कि भारत के अंदर में कृषि का क्या प्रमाण मिलते हैं, किस तरह से भारत के अंदर में कृषि की शुरुआत हुई, वो आपको बताना होगा। चैप्टर नंबर नेक्स्ट की ओर चलते हैं। चैप्टर नंबर हमारा एट, जिसके अंदर में हम बात करेंगे नदी घाटी सभ्यता। अब देखो ज़्यादातर जो सभ्यता थी सारी नदी के किनारे में विकसित हुई। नॉर्मली क्या होता था, नदी के किनारे सभ्यता क्यों विकसित होती थी? चाहे आप मिस्र की सभ्यता देखो, नील नदी के किनारे विकसित है, सिंधु घाटी की सभ्यता देख लो, सिंधु नदी के किनारे विकसित है, हड़प्पा सभ्यता पूरा सिंधु घाटी की नदी नदी के किनारे विकसित है। रीजन क्या होता था नदी का? नदी देखो, नदी से एक तो आपका जीवन व्यापन का स्रोत मिल जाता था कि खाना पीना कुछ है, मछली पकड़ कर खा लिया आपने, ठीक है, पीना है पानी तो पानी पी लिया आपने, ठीक है। साथ साथ में अगर कहीं एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल भी करना है तो नदी मार्ग बहुत ईजी मार्ग होता था ट्रैवल करने का, सुरक्षित और ईजी मार्ग होता था। तो वो उसके कारण से क्या होता था कि आप यहाँ से ईजिली ट्रैवल कर सकते हो, जीवन व्यापन कर सकते हो, ये चीज़ें देखी जाती थी। और यहाँ पे जो भी व्यापार विकसित हुए स्टार्टिंग में, जैसे जितने भी अंग्रेज भी हमारे भारत में आए, ठीक है, तो सारे किस मार्ग से आए, जल मार्ग से ही आए ना, तो उसके कारण से यहाँ पे नदी मार्गों को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है, ठीक है। तो नदी घाटी सभ्यता की हम बात करें तो यहाँ पे क्या आता है कि सिंधु घाटी को लेकर यहाँ पे क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है, कि सिंधु घाटी के अंदर में किस प्रकार से कृषि तरीके थे, कृषि के तरीके क्या थे, किस तरह से कृषि की जाती थी वो, और यहाँ पे जलवायु परिस्थिति किस प्रकार थी सिंधु घाटी की, वो यहाँ पे क्वेश्चन बनेगा, ठीक है। अब देखो मैंने यहाँ पे दोनों टॉपिक, जो इधर टॉपिक मैंने समझाया था ना, वही टॉपिक यहाँ पर भी है। तो इस बुक के अंदर में अगर आप स्टडी कर रहे हो इस बुक की, तो एक बात ध्यान रखना कि अगर आप थोड़ा सा सही से कुछ चैप्टर्स को स्टडी करोगे तो आने वाले जो नेक्स्ट चैप्टर होंगे ना उसमें बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाला है। अगर मान लो आपने चैप्टर नंबर सेवन सही से पढ़ा, ठीक है, तो चैप्टर नंबर सेवन में भी सिंधु घाटी के अंदर में कृषि, भारत के अंदर में कृषि व्यवस्था किस प्रकार की थी वो आपने पढ़ लिया, उसमें आपने सिंधु घाटी के बारे में बताया। फिर यहाँ पे जो सेकंड चैप्टर है आपका एट्थ चैप्टर, जिसमें हम नदी घाटी सभ्यता के बारे में पढ़ रहे हैं, तो उसके अंदर में भी सिंधु घाटी के अंदर में कृषि व्यवस्था किस प्रकार की थी वो आ गई, तो वहां से आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा। तो मतलब एक चैप्टर दूसरे चैप्टर से इंटरलिंक है, वही इस वीडियो के अंदर में आपके लिए हेल्पफुल होने वाली है। तो जो आपका आठवां चैप्टर है उसके अंदर में दो क्वेश्चन बनते हैं। पहला तो ये सिंधु घाटी के अंदर में कृषि व्यवस्था किस प्रकार की थी, ठीक है, कृषि के तरीके किस प्रकार के थे, और दूसरा क्वेश्चन बनता है जलवायु के परिस्थिति किस प्रकार की थी, जो खेती कर की जा सके, कृषि की जा सके, उसके लिए जलवायु कैसी थी, उसके बारे में यहाँ पर डिफाइन करना होगा, ठीक है।
अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर नाइन, जिसके अंदर हम बात करते हैं कृषि विस्तरण तथा क्षेत्रीय विशिष्टताएं एक। ठीक है, यहाँ पे इसके बारे में हम बात करें तो यहाँ पे कुछ खास टॉपिक नहीं बनते, कुछ खास क्वेश्चन नहीं बनते हैं, पर फिर भी कुछ टॉपिक्स हैं उसके बारे में हम डिस्कस कर सकते हैं और अक्सर टिप्पणी बेसिस क्वेश्चन उन टॉपिक के बेसिस पे बन जाते हैं। क्या टॉपिक है, तो यहाँ पे टॉपिक हैगा कि मध्यकाल में भूमि का वर्गीकरण। भूमि का वर्गीकरण किस तरह से किया जाता था, जो जमीन है उसका वर्गीकरण कैसे किया जाता था। जैसे अब देखो जमीन के अंदर में वर्गीकरण कैसे, अब भारत क्या है कि हर जगह तो मौसम सेम नहीं है, ठीक है, कहीं पर क्या होता है कि पहाड़ पे अलग तरह की खेती की जाती है, कश्मीर में अलग तरह की खेती की जाती है, राजस्थान में अलग चीज़ों की खेती की जाती है, बिहार, पंजाब, राजस्थान, यूपी, इन सब जगह पे अलग अलग तरह की खेती की जाती है। इसका रीज़न क्या है, तो भारत की जो ज़मीन है अलग जगह, अलग अलग जगह पे अलग अलग तरह की है, ठीक है, कहीं पे चावल की खेती ज़्यादा होता है, कहीं पे गेहूं की खेती ज़्यादा होता है, कहीं पे गन्ने की खेती ज़्यादा होता है, तो उसके कारण से ये चीज़ें देखने के लिए मिलती है। तो भारत का जो भूमि का वर्गीकरण है वो किस प्रकार का है वो बताओगे, ठीक है। साथ साथ में यहाँ पे क्वेश्चन बन जाता है सिंचाई का, कि सिंचाई का स्रोत क्या है, सिंचाई का साधन क्या था, क्योंकि सिंचाई का साधन के तौर पर क्या देखा जाता है कि जो भी वर्षा के पानी होते तो उसको इकट्ठा करना, ठीक है, और जो भी जलकुंड, नहर का निर्माण करना, उन सब सिंचाई के स्रोतों के तौर पे देखा जाता था। और जो आपका सिंधु घाटी है उसके अंदर में देखा जाता है सात सौ कुएं का प्रमाण मिलते हैं, ठीक है, तो कुएं को भी जल स्रोत के तौर पे देखा गया, भूमिगत जो जल थे उनके ऊपर निर्भरता ज़्यादा थी, तो वो सिंचाई के स्रोत के ऊपर देखा गया। तो यहाँ पे इनको आप डिफाइन कर सकते हो और लिख सकते हो, ठीक है। एक साथ साथ में यहाँ पे एक टॉपिक और बनता है, वो भौगोलिक परिस्थितियों का बनता है कि जीवन व्यापन के लिए भारत के अंदर में, मतलब वो जो कृषि विस्तरण क्षेत्र था उसके अंदर में भौगोलिक परिस्थिति किस प्रकार की थी, किस तरह का जीवन चक्र था उनका जो चलता था, उसके लिए भौगोलिक परिस्थितियाँ किस तरह से चीज़ें थी, वो आपको यहाँ पे डिफाइन करनी पड़ेगी, ठीक है। तो ये तीन टॉपिक रहते हैं जो इस चैप्टर के अंदर में इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। नेक्स्ट चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, चैप्टर नंबर टेन, जिसके अंदर में हम बात करेंगे कृषि विस्तरण तथा क्षेत्रीय विशेषताएं टू। इसके अंदर में हम बात करें तो कृषि विस्तरण के अंदर में एक टॉपिक आता है जिसके बारे में हम डिस्कस कर सकते हैं। यहाँ पे आता है ताम्र पाषाण संस्कृतियों के बारे में कि जब देखो ताम्र पाषाण संस्कृति थी तो वो किस प्रकार की संस्कृति थी, वहाँ पे किस तरह का जीवन व्यापन था। पर यहाँ पे माइंड करने वाली बात जो ये है, नोट करने वाली बात ये है कि ताम्र पाषाण संस्कृति बतानी है पर आपको प्रायद्वीपीय भारत के संदर्भ में, ठीक है, इस वाले चैप्टर के अंदर में। देखो ऊपर वाले चैप्टर के अंदर में बात किया गया ना, तो उत्तरी भारत, ऊपरी ऊपर वाला जो हिस्सा था ना, उत्तरी भारत के बारे में बात किया गया, पर जबकि नीचे वाले जो सेकंड चैप्टर का चैप्टर नंबर टेन में यहाँ पे दक्षिणी भारत के बारे में बात किया जा रहा है, ठीक है। यहाँ पे प्रायद्वीपीय जो भारत है ना, ठीक है, इस क्षेत्र के बारे में बात किया जा रहा है, ठीक है, जहाँ पे दक्खन के दक्खन जो प्रांत है उसके बारे में, तमिलकम क्षेत्र है उसके बारे में बात किया जा रहा है, ठीक है, कि किस तरह से ताम्र पाषाण संस्कृतियाँ विकसित हुई वो रहता है। तो यहाँ पे ये टॉपिक को आप पढ़ सकते हो। इस यूनिट के अंदर में इतना ही था दोस्तों। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताएं। वीडियो पे जो भी रिस्पॉन्स रहेगा उसके बाद ही मैं नेक्स्ट वीडियो लेकर आऊँगा। और आप सभी स्टूडेंट्स से एक बार फिर से मैं सजेशन दूंगा आप सभी स्टूडेंट्स को कि अगर आप MA History के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, अच्छे नंबर लाना चाहते हो, तो लाइव लास्ट फाइव ईयर की क्वेश्चन पेपर की वीडियोस मैंने डाल रखी है सभी सब्जेक्ट की MA History की, तो उसको जरूर देखें। और भी बहुत सारी वीडियो हैं इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की, तो उसको भी देखें जिससे आप अच्छे नंबर ला सकते हो, ठीक है। और आपके लिए अगर वीडियो वैल्यूबल है, कहीं भी आपको 0.1% भी अगर आपके लिए हेल्पफुल है वीडियो, ठीक है, तो आप लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, अपने दोस्तों तक शेयर करें, जिससे हम भी मोटिवेट हों और आप अच्छे नंबर ला सकें। Bye bye, take care, all the best friends.